फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से एक नए धमाकेदार लेक्चर में। इस लेक्चर में हम लोग सीखने वाले हैं how to find the expansion of sine and cos hyperbolic function. Sine and cos hyperbolic function, ये चीजें काफी परेशान करती हैं बच्चों को। साइन एक्स और कॉस एक्स, टेन एक्स, ये सारे फंक्शन के जो EXPANSION होते हैं वो आसानी से वो याद रखते हैं, लेकिन यहाँ पे हाइपरबोलिक, साइन हाइपरबोलिक और कॉस HYPERBOLIC FUNCTION काफी प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं। तो चलिए हम देख लेते हैं साइन हाइपरबोलिक और कॉस HYPERBOLIC FUNCTION का जो EXPANSION होता है उसको हम कैसे फाइंड आउट करेंगे। तो सबसे पहले हम बेसिकली आ जाते हैं डेफिनेशन पे, जो साइन हाइपरबोलिक और कॉस HYPERBOLIC FUNCTION होता है तो उसको हम लिख लेते हैं यहाँ पे। साइन हाइपरबोलिक फंक्शन को हम साइन एच एक्स से डिनोट करते हैं और sine h x equal to होता है e power x minus e power minus x by two. और जो कॉस HYPERBOLIC FUNCTION होता है, कॉस हाइपरबोलिक को कॉस एच एक्स से डिनोट करते हैं और इसको हम लिखते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं ई पावर एक्स माइनस, यहाँ पे नहीं होगा, यहाँ पे प्लस होगा, e power minus x by two. देखिए ये चीजें आपको क्लियर हो चुकी होंगी। अब देखिए अब क्या करना है आपको, अ, यहाँ पे जो एक्सपोनेंशियल सीरीज का जो हमने EXPANSION बताया था ई पावर एक्स का, तो सबसे पहले हम वो लिख लेंगे। ई पावर एक्स का क्या होता है EXPANSION, one plus x plus x square by factorial two plus x cube by factorial three plus x power four by factorial four plus x power five by factorial five, up to infinity तक हम जाएँगे आगे। अब देखिए ई पावर माइनस एक्स का करेंगे तो हम ई पावर माइनस एक्स को यहाँ पे अगर ई पावर एक्स में हम, अ, एक्स को रिप्लेस करते हैं माइनस एक्स से, तो यहाँ पे हो जाएगा, अ, one minus x plus x square by factorial two, and यहाँ पे हो जाएगा माइनस, क्योंकि यहाँ पे पावर थ्री है तो माइनस एक्स का पावर थ्री करेंगे तो माइनस आ जाएगा, काफी सिंपल चीज है। And x cube by factorial three plus x power four by factorial four minus x power five by factorial five plus आगे, आ, हम जाएँगे इन्फिनिटी तक। अब देखिए साइन एच एक्स क्या होता है, e power x minus e power minus x by two. तो अगर हम इसको इक्वेशन वन मान लें और इसको इक्वेशन सेकंड मान लें, अब क्या करने, करना है हमें इसमें वैल्यूज पुट करनी है। तो सबसे पहले देखिए e power x minus e power minus x को हम फाइंड आउट करेंगे। तो चलिए इक्वेशन वन, इक्वेशन यहाँ पे हम करते हैं equation one minus equation two. तो देखिए यहाँ पे क्या मिलेगा हमें, x power e power x minus e power minus x. अब देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये पहले हम सीरीज लिखते हैं one plus x plus x square by factorial two plus x cube by factorial three plus x power four by factorial four plus x power five by factorial five. और दूसरे ब्रैकेट में क्या आ जाएगा, माइनस का आएगा। यहाँ पे हम लिखेंगे ई पावर माइनस एक्स का EXPANSION one minus x plus x square by factorial two minus x cube by factorial three plus x power four by factorial four minus x power five by factorial five plus आगे डॉट डॉट लगा देंगे। अब यहाँ पे देखिए वन और यहाँ पे ये वन, वन माइनस वन ये जीरो हो जाएगा और यहाँ पे x है, यहाँ पे माइनस माइनस प्लस है तो ये हो जाएगा टू एक्स, यहाँ पे square by factorial two plus का है, यहाँ पे ये माइनस मल्टीप्लाई होगा तो माइनस हो जाएगा, तो माइनस यहाँ पे minus x square by factorial two, x square factorial two cancel out हो जाएगा, तो यहाँ पे आएगा अब x cube by factorial three और यहाँ पे माइनस माइनस प्लस तो ये हो जाएगा two x cube by factorial three. देखिए इस power four by factorial four और यहाँ से ये माइनस इसे मल्टीप्लाई होगा माइनस हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा कैंसिल आउट हो जाएगा। अब देखिए एक्स पावर फाइव करेंगे तो ये माइनस ये माइनस प्लस हो जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा two x power five by factorial five plus dot dot dot. ये वैल्यू आ गई है e power x minus e power minus x. अब देखिए इसको हम आगे अगर लिखें तो देखिए सभी जो टर्म आए हैं यहाँ पे इसमें सभी में टू कॉमन है, तो टू को हम कॉमन ले लेंगे, तो ये बचेगा x plus x cube by factorial three plus x power five by factorial five and यहाँ तो यहाँ पे आ जाएगा x plus x cube by factorial three plus x power five by factorial five plus dot dot dot. चलिए देखिए अब इसको हम नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं, नेक्स्ट स्लाइड पे देखते हैं तो यहाँ से वैल्यू आ गई है e power x minus e power minus x by two की वैल्यू आ गई है x plus x cube by factorial three plus x power five by factorial five plus dot dot dot. अब देखिए जो डिफिनेशन में हमने यहाँ पे देखा है ये जो वैल्यू है sine h e power x minus power minus x by two क्या है साइन एच एक्स की वैल्यू, तो साइन तो इसको हम लिखेंगे sine h x equal to x plus x cube by factorial three plus x power five by factorial five plus dot dot आगे हम जाएंगे। देखिए साइन जो हाइपरबोलिक फंक्शन है उसका जो एक्सपेंशन है वो क्या हो गया, अ, x plus x cube by factorial three plus power five by factorial five, आगे हम चलते जाएंगे। अगर आप ध्यान दें तो यहाँ पे जो साइन एक्स का एक्सपेंशन था वो क्या था, x minus x cube by factorial three plus power five by factorial five minus x power seven by factorial seven. तो बेसिकली आपको क्या करना है, अगर, अगर आप ये, अ, को नहीं समझ आ रहा है तो क्या करना है, आपको साइन एक्स का एक्सपेंशन याद रखना है और उसमें प्लस सभी जो टर्म होंगे वो पॉजिटिव बना देना है, वो क्या हो जाएगा साइन हाइपरबोलिक एक्स की जो एक्सपेंशन है वो आ जाएगा। ओके, अब यहाँ पे हम आएंगे कास हाइपरबोलिक फंक्शन को हम कैसे, और यहाँ से देखिए यहाँ पे जो, यहाँ पे जो कास एच एक्स है वो क्या होता है, e power x plus e power minus x by two. Okay, ये जो हमने डिराइव किया है ये हम बेसिकली यूज कर रहे हैं एक्सपोनेंशियल EXPANSION का यूज, उसी के माध्यम से हम साइन हाइपरबोलिक फंक्शन की EXPANSION यहाँ पे फाइंड आउट कर करते हैं। चलिए नेक्स्ट हम देख लेते हैं कास हाइपरबोलिक फंक्शन को हम कैसे फाइंड आउट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए cos h x equal to e power x plus e power minus by two. अब देखिए इक्वेशन जो यहाँ पे फर्स्ट और सेकंड है, first equation and second equation, तो इन दोनों को हमें करना है ऐड। तो चलिए ऐड करते हैं। सबसे पहले हम आएंगे नेक्स्ट स्लाइड पे आएंगे, तो यहाँ पे e power, e power x plus e power minus x को ऐड करेंगे तो यहाँ पे one plus x plus x square by factorial two plus x cube by factorial three plus dot dot dot. और सेकेंड ब्रैकेट में क्या आएगा, one minus x plus x square by factorial two minus x cube by factorial three plus x power four by factorial four minus dot dot dot. आगे हम जाएंगे। अब देखिए यहाँ पे वन और वन क्या हो जाएगा, अगर हम इसको ब्रैकेट एक बार हम ओपन कर लेते हैं तो one plus x plus x square by factorial two plus x cube by factorial three plus dot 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 और प्लस यहाँ पे one minus x plus x square by factorial two minus x cube by factorial three plus x power four by factorial four minus. अब देखिए यहाँ पे आ, ये x और x यहाँ से कैंसिल आउट हो जाएगा और x cube by factorial three x cube by factorial three cancel out हो जाएगा। वन और वन को हम ऐड करेंगे तो टू हो जाएगा। X square by factorial two x square by factorial two, ये तो हो जाएगा two x square by factorial two. आगे यहाँ पे एक टर्म हम और लिख देते हैं तो x power four by factorial four, तो ये, ये भी इस टर्म से ऐड हो जाएगा। तो यहाँ पे आएगा two x power four by factorial four plus dot dot dot. तो यहाँ पे e power x plus e power minus x की वैल्यू आ गई two plus two x square by factorial two plus two x power four by factorial four. तो टू इसमें हम कॉमन ले लेंगे तो बचेगा one plus x square by factorial two plus x power four by factorial four plus dot dot dot. अब देखिए e power x plus e power minus x, अब यहां से टू को हम इधर टू से दोनों तरफ डिवाइड कर दें तो e power x plus e power minus x by two की वैल्यू आ जाएगी one plus x square by factorial two plus x power four by factorial four, प्लस आगे हम और टर्म लिख सकते हैं x power six by factorial six plus dot dot dot. तो यहाँ से अभी हम यहाँ पे देखेंगे जो देखिए यहाँ पे कास एच एक्स वगैरह हमने डिफाइन की थी e power x plus e power minus by two, तो यहाँ से हम लिख सकते हैं cos hyperbolic x equal to one plus x square by factorial two plus x power four by factorial four plus x power six by factorial six. तो ये हो जाएगा cos hyperbolic x, cos hyperbolic x का EXPANSION. ओके, चलिए अगर आप ध्यान दें तो जो कास हाई कास एक्स का EXPANSION होता है वो क्या होता है, कास एक्स का EXPANSION होता है one minus x square by factorial two plus power four by factorial four, यहाँ पे minus x power six by factorial six plus dot dot dot. तो अगर हमें सिर्फ कास एक्स का कास एक्स का EXPANSION याद है तो क्या कास एच एक्स का EXPANSION हमें फाइंड आउट करना है, तो क्या करना है, सारे टर्म को हमें पॉजिटिव कर देना है। पॉजिटिव करेंगे तो हमें बनेगा क्या, कास HYPERBOLIC FUNCTION का EXPANSION। चलिए उम्मीद करते हैं इस लेक्चर में आपको कास HYPERBOLIC FUNCTION का EXPANSION और साइन HYPERBOLIC FUNCTION का EXPANSION समझ आया होगा। चलिए मिलेंगे जल्द ही नेक्स्ट लेक्चर में।